Hello Mike,
Hello teacher Mike. Hello दोस्तों, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? ट्रेनिंग करने।
हम ट्रेनिंग पे जा रहे हैं। वाह,
वाओ,
सुंदर है।
अमेजिंग,
क्या ये तुमने किया? हाँ बेशक, पहले वो छोटे थे और अब वो सॉसेजेस जैसे हैं।
तुम हो सॉसेज, मेरे लिप्स स्वोलन हैं। Hello mister Mike. Hello mister Mike.
Hello teacher Mike. Mister Mike,
Oh teacher Mike. Oh mister Mike.
Wow, इसका क्या मतलब है?
हमने लिप्स बढ़वाए हैं।
हम पे सूट कर रहा है ना मिस्टर माइक? देखिए तो जरा, इतनी सारी BEAUTY अकेडमी में।
मैं समझ गया किटन्स। और तुम?
Of course.
Of course ji,
Ashley?
मैं भी।
बहुत सुंदर।
ब्यूटीफुल। होंठ बिल्कुल बुलडॉग जैसे हैं।
थोड़े छोटे हैं लेकिन मुझे ये पसंद है। स्टेला, क्या तुम्हें भी ये सब दिख रहा है?
हाँ mister Mike, I am shocked by the girls. For some reason they all decided to get their lips done. I wonder who set this example. <laughs>
<laughs> मैं सोच रही हूँ किसने ऐसा एग्जाम्पल सेट किया होगा।
दूसरों को अलाउड है और हमें क्यों नहीं है? हमें भी तो गॉर्जियस लिप्स चाहिए ना।
मिस्टर माइक, खूबसूरत बढ़े हुए लिप्स एकेडमी में मना नहीं है, है ना? उम्मीद है कोई नई रूल्स नहीं होंगे।
कुड़ियाँ खूबसूरती के पीछे भाग रही जी।
मैं समझ गया, सभी लड़कियां सुंदरता के पीछे भाग रही हैं। स्टेला, तुम अपना चेहरा क्यों ढक रही हो?
मिस्टर माइक, वो क्या है ना कि मैंने आज अपने दांत ब्रश नहीं किए। <laughs> स्टेला ने बस दांत ब्रश नहीं किए,
<laughs>
<laughs>
भूल गई थी।
सब लोग क्लास में, जल्दी, अभी क्लास में।
स्टेला, क्या मिस्टर माइक ने इसे अप्रिशिएट नहीं किया? <laughs> बाय the way, lips तुम्हें सूट नहीं कर रहे। <laughs>
कम ऑन गर्ल्स, आज ट्रेनिंग कैसे नहीं हो सकती? मैं आया हूँ, मैं तैयार हूँ और तुम कह रहे हो कि आज ट्रेनिंग नहीं हो सकती, क्यों?
Smile, you should understand us.
You see, हम ज़्यादा आज फिजिकल मेहनत नहीं कर सकते। हमने एक प्रोसीजर करवाया है। तुम्हें अभी तक समझ नहीं आया?
मैंने नहीं किया, हमने आज ट्रेनिंग लेने के लिए एग्री किया था।
Smile, हम एक दूसरे को इतने दिनों से जानते हैं and you still haven't gotten used to our changes.
You see smile, हम टाइम टाइम पे कुछ चीजें करते रहते हैं।
मैं समझ गया, तुमने अपने बाल ठीक करा लिए।
लिप्स।
Lips. Actually इतनी स्ट्रेंजली सब हुआ ना, मैंने कॉस्मेटोलॉजिस्ट को अपने घर पे बुलाया था और गर्ल्स ने कहा हमें भी ये चाहिए।
और इस तरीके से ये सब स्टार्ट हुआ और अब हमारे पास ब्यूटीफुल लिप्स हैं। तुम्हें पसंद आया?
वेल, क्योंकि आज ट्रेनिंग नहीं है इसलिए मैं बास्केटबॉल खेलने जा रहा हूँ।
स्माइल,
स्माइल।
क्या
तुम्हें ये पसंद आया है ना?
मुझे पसंद है, बस मुझे ये पसंद नहीं आया कि तुमने मुझे वार्न नहीं किया। गर्ल्स, मैं अब तक बॉयज के साथ बास्केटबॉल खेल रहा था, ठीक नहीं है क्या?
पर हम गर्ल्स हैं।
लेकिन हम लड़कियां हैं। स्माइल, I hope तुम हमसे ज्यादा दिन नाराज ना रहो।
तो क्या हुआ अगर आज हम ट्रेनिंग छोड़ दे तो? और कल I promise हम डबल मेहनत करेंगे।
ओके डील, लेकिन एक बात है, मैं शनिवार को ट्रेनिंग की जगह दोस्तों के साथ बास्केटबॉल खेलूंगा।
स्माइल.
अच्छा क्या बड़ी बात है, मैं कॉम्प्रोमाइज कर रहा हूँ।
ठीक है, हमारी तारीफ करने के बजाय वो हमारे सामने शर्तें रख रहा है।
Fine Smile, no hard feelings.
ठीक है, मैं बास्केटबॉल खेलने जा रहा हूँ।
वेट, क्या तुम्हें सच में कोई चेंज नजर नहीं आया? स्माइल यहाँ आधे घंटे तक खड़े होकर हमसे बात कर रहा था, उसे समझ नहीं आया हमने लिप्स करवाए।
गर्ल्स, लगता है जैसे the guys are already used to our beauty.
हाँ, मैं सोच रही हूँ ज़कात कैसे रिएक्ट करेगा, वो नोटिस करेगा भी या नहीं। मुझे डाउट है इन लड़कों के दिमाग में हमेशा बास्केटबॉल होता है।
ओके गर्ल्स, अब चूंकि हमारी आज प्रैक्टिस नहीं है तो मैं कहती हूँ चलो हम कैफे चलते हैं अभी और फिर वहां से हम क्लास में जाएंगे। तुम हंस क्यों रहे हो?
क्या तुम पीना भूल गई?
Total miss.
मुझे इन नए लिप्स की आदत नहीं है।
हाँ, ऐसा लगता है कि ऐसे होठों के साथ जीना मुश्किल है।
It's okay, बस इसकी आदत होनी है।
पिग, इतना फनी क्या है?
इसलिए कि मुझे पानी बह रहा है।
पर उसके लिप्स ब्यूटीफुल हैं और तुम मुझे कॉस्मोलॉजिस्ट के पास जाने नहीं दे रहे हो।
गिगी कैसे होंठ, तुम जैसी हो सुंदर हो।
Thanks big, मुझे पता है, पर मैं चाहती हूँ कि मैं और अच्छी लगूं। मैं चाहती हूँ मेरे लिप्स Diana जैसे लगे, डॉल जैसे।
डॉल के जैसे?
हाँ बिग, डॉल जैसे, पर तुमने मेरी फीलिंग्स को हर्ट किया है।
<laughs>
बहुत हो गया, मुझे एक स्ट्रॉ चाहिए।
मुझे नहीं लगता कि एक स्ट्रॉ मदद करेगा।
एशली, तुम्हारे होंठ तुम्हारे लिए बाधा बन गए।
मेरे लिप्स ठीक है, मुझे बस इनकी आदत होनी है।
लगता है तुम्हें उनकी आदत नहीं पड़ेगी।
Hello Gigi, hello Big.
Hello bulldogs. तुम क्यों घूर रहे हो? तुम्हारी आंखें बाहर निकल जाएंगी।
Ashley, hi Bunny.
<laughs> नींबू पानी का घूंट लो एशली।
मैं स्ट्रॉ का वेट कर रही हूँ। <laughs> वाओ, मैंने एशली से ये तो नहीं एक्सपेक्ट किया था।
Diana, ऐसा लग रहा है तुम्हारा एग्जाम्पल कंटेजियस है। पहले हम बनी गर्ल्स ने अपनी लिप सर्जरी करवाई, फिर किटीज और अब एशली।
तुम बनी लड़कियों क्या ऑर्डर करोगी?
<laughs> Lemonade Big.
ठीक है गिगी, बनी के लिए नींबू पानी।
इधर आओ लेमनेड। इसका मतलब सभी के पास एकेडमी में सुंदर लिप्स हैं और सिर्फ मेरे पास नहीं। मेरा मतलब,
देखा बनी मेरी तरफ कैसे देख रही है, वो शायद मुझसे जल रही हैं।
उनसे जेलसी क्यों? उनके होंठ भी तो सुंदर हैं।
एशली, वो तुम्हें इसलिए देख रहे हैं क्योंकि तुम नकलची हो।
हाँ, कॉपी मशीन, तुम बस नकल कर रही हो।
मैंने कोई नकल नहीं की, मुझे ये चाहिए था इसलिए मैंने लिप्स करवाए हैं।
मैं सोच रही हूँ स्टेला हमारी लिप सर्जरी पे कैसा रिएक्ट करेगी।
कनोपा, वेल कैसे? Not at all.
Exactly, उसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हम एडल्ट्स हैं और हम जो चाहते थे हमने किया।
एंड एनीवेज, ये पहली बार तो नहीं है when I have done my lips. मुझे नहीं लगता it will bother anyone too much. I didn't use to.
Well, पहले कभी नहीं हुई, पर अब मैं देख रही हूँ एशले ने भी लिप सर्जरी करवाई है। कनोपा, एशले हमारी ग्रुप का पार्ट नहीं है।
गिगी, लेमनेड जल्दी, हमारी 15 मिनट में क्लास है।
बस आ रहा है बनी गर्ल्स।
गिगी और एशले के लिए एक स्ट्रॉ।
बिग, बस हो गया। क्या तुम मुझे गुस्सा दिलाना चाह रहे हो?
ना।
हे बॉयज,
तुम प्रैक्टिस क्यों नहीं कर रहे? क्या तुम प्रैक्टिस नहीं करोगे?
लड़कियों ने अपनी ट्रेनिंग से कैसे छुट्टी दे दी? तुमने क्या किया?
मुझे सिर्फ एक ही कारण समझ में आता है, तुम लड़कियों को कैफे में ले गए होगे और बास्केटबॉल खेलने के लिए तुमने सब पे किया होगा। नहीं दोस्तों, लड़कियों की आज एक तरह से छुट्टी है, कोई ट्रेनिंग नहीं।
क्या?
क्या? वेल, उन्होंने अपने होंठ काटे और कहा ट्रेनिंग नहीं है।
ओ, होंठ, समझ गया।
तो अब मेरी नाच से ऐसी होगी।
कम ऑन गाइस, वो सबसे सुंदर दिखना चाहती है इसलिए वो खुद पर काम करती है। मुझे नहीं पता और मैंने ये भी नहीं देखा कि लड़कियों ने अपने होंठों के साथ कुछ किया है।
स्माइल, वो इसलिए क्योंकि हम उन्हें पहले से ही ऐसे देखते हैं, लेकिन नॉर्मली वो बाकी लड़कियों से बहुत अलग दिखती है।
वेल, गर्ल्स के होंठ गर्ल्स के हैं। हमें गेम खत्म करना है। स्कोर क्या है?
46-48, तैमूर और मैं जीत रहे हैं।
ठीक है, तो हम 3 के अगेंस्ट 2 खेलेंगे।
हाँ, स्माइल हमारे टीम में है, क्यों हो ना?
Of course I am.
Kirill, ball. मेरा पसंदीदा पेड़ यही होगा। ठीक है, बढ़िया। अब ये मेरा ग्लोब। अब ये ठीक है, मेरी लकी बिल्ली। इसे यहां रखते हैं।
<laughs> बास्केटबॉल गर्ल्स शो ऑफ करने का क्या फायदा? Our lips are better.
किसने कहा कि तुम्हारे लिप्स सबसे बेस्ट हैं? मेरे लिप्स Diana की तरह हैं और मेरी कनूपा की तरह।
और मेरा वाला तो सबसे कातिल हैगा। <laughs>
अच्छा लड़कियों, क्या हम होठों के बारे में बात करना बंद करें?
Hi mister Mike,
Hello teacher Mike.
ओह हाय लड़कियों।
Oh wow.
ये क्या है?
हाँ, सारी लड़कियों ने लिप सर्जरी करवाई।
दोस्तों चलो अब होठों के बारे में बात करना बंद करो और अब तुम लोग फोकस करो, आज तुम्हारा टेस्ट है।
हम तैयार हैं।
हम तैयार हैं।
ऐसे भी तैयार हैं जी।
हम भी तैयार हैं। Diana, मुझे समझ नहीं आ रहा क्या इन सब ने साजिश रची है।
Did you all get your lips done?
Diana, सिर्फ हमने लिप सर्जरी नहीं करवाई बल्कि पूरे एकेडमी ने करवाई। एशली ने भी लिप्स में सॉसेज लगवाई।
ओए एशली तो कुछ भी नहीं हैगी। रिसेप्शन पे स्टेला के लोअर लिप्स तो चिन तक आ रहे हैंगे।
ओह बास्केटबॉल प्लेयर्स, हमें तो दिख भी नहीं रहा है कि तुमने अपने साथ कुछ करवाया है।
तुमने हो सकता है सिर्फ लिप पंपिंग लिपस्टिक लगाए हैं। और हम
मेरा सर, लड़कियों ठीक है, तुमने अपने होंठ ठीक करवा लिए और मैंने कोई वार्निंग भी नहीं दी। चलो अब बंद करो।
मिस्टर माइक, ज्यादा चिंता मत करिए, गर्ल्स बस शो ऑफ करना चाहती थी।
या I am shocked. हम कल ही तुमसे बात कर रहे थे कॉस्मेटोलॉजिस्ट के बारे में, and today they all come up with lips.
हाँ, मैं शॉक्ड हूँ, ऐसा लग रहा है वो हर चीज पे नजर रख रहे हैं।
या कोई कानाफूसी कर रहा था?
कोई चुपके चुपके नहीं सुन रहा था, ये हमारा डिसीजन था, हम ब्यूटीज हैं। और बनी गर्ल्स, ऐसा लग रहा है तुमने हमें कॉपी किया है।
आहो जी, तुमने जरूर नकल की हैगी।
बट हम डिस्कस करना चाहते हैं। मिस्टर माइक, ऑफ कोर्स आपने हमें वार्निंग नहीं दी थी,
क्योंकि यहाँ तक कि स्टेला एडमिनिस्ट्रेटर ने भी लिप्स में सॉसेज लगवाए।
बस तुम लोगों ने मुझे परेशान कर दिया आज। अब आज तुम्हारी कोई परीक्षा नहीं होगी। ज्यादा खुश मत हो, मैं प्रिंसिपल को बुला रहा हूँ।
Mister Mike.
लड़कियों, तुम लोग ये सब क्यों कर रही हो? मुझे ये पता लगाना है एकेडमी में ऐसा एग्जाम्पल कौन सेट कर रहा है।
Diana.
वाओ, ये क्या मेरी गलती है?
वेल Diana, हाँ, हमने तुम्हारी लीड को फॉलो किया और फिर ये सब कंट्रोल से बाहर हो गया।
मिस्टर माइक, अगर Diana नहीं होती तो किसी ने अपने लिप्स के साथ कुछ नहीं करवाया होता। हाँ, Diana ने हम सबको उकसाया है।
और अगर आप इस बारे में सोचें तो इसमें गलत क्या है? मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं लिप्स फिलर 15 की एज से करवा रही हूँ।
ब्लॉन्डी, चुप करो, ये सच नहीं है।
किसे पता?
ब्लॉन्डी।
हमारे यहाँ एक प्रॉब्लम है, सभी लड़कियों के होंठ बड़े हैं।
मिस्टर माइक, प्रिंसिपल को स्टेला के बारे में बोलना मत भूलिएगा।
हाँ, सिर्फ हम बड़े लिप्स के साथ नहीं आए हैं।
मैं तो कभी इमेजिन भी नहीं कर सकती थी that Stella would get her lips done.
हाँ, वो हमेशा ये कहती थी, यू तुम ये कैसे कर सकते हो?
हाँ, केवल स्टूडेंट्स ही नहीं बल्कि स्टेला भी। क्या मैं तुम्हें ठीक से सुन नहीं पा रहा? क्या? ओ अच्छा, तुमने भी अपने होंठ बनवाए हैं। मैं हैरान हूँ, प्रिंसिपल ने भी अपने होंठ बनवाए हैं। वो एक महिला है। ठीक है, चलो ठीक है दोस्तों, टेस्ट।
नो।
चलो दोस्तों, टेस्ट लेते हैं।
Knopa, did Thomas write to you?
नहीं।
क्रैप, लगता है जैसे स्माइल ने उससे पहले ही सब कुछ बता दिया।
तो क्या हुआ Diana, ऐसा नहीं कि हमने पहली बार अपने लिप्स करवाए। मुझे लगता है बॉयज से नोटिस भी नहीं करेंगे।
मुझे लगता है गाइस डेफिनेटली हमारे लिप्स के बारे में भी डिस्कस कर रहे हैं। किरिल ने एक बार मुझसे कहा था, आ Diana, what big dumplings you have. <laughs>
Diana, क्या किरिल ने तुमसे सच में ये कहा?
हाँ, हुआ था एक बार ऐसा।
Diana, तुम्हारे पास डम्पलिंग्स और मेरे पास सुंदर लिप्स हैं।
लॉरेन, नकल बंद करो। नकलची।
दोस्तों चलो, बातें बहुत हो गई, अब ग्रुप में एंटर करो, असाइनमेंट के लिंक को फॉलो करो और टेस्ट शुरू करो।
क्या? Mister Mike, 120 questions. Oh my God, हम क्या ये टेस्ट पूरी इवनिंग करेंगे?
दोस्तों तुम्हारे पास ये टेस्ट के लिए सिर्फ 1 घंटा है, चलो शुरू करो। क्या ये होंठ हैं? कैसे होंठ हैं?
डैम गाइस, मुझे डर लग रहा है, मैं कुछ भी पी रही हूँ तो बाहर आ रहा है, स्ट्रॉ से भी।
हाँ, मुझे इंटरनेट पर लिप फिलर्स के साइड इफेक्ट्स मिले हैं, देखते हैं क्या लिखा है। सेंसिटिविटी प्रॉब्लम है और ढीलापन भी। ओह, क्या सच में?
बकवास एशले, ऐसा लगता है कि तुम्हें प्रॉब्लम है।
डैम, मुझे डर लग रहा है, और पढ़ो।
मुझे कुछ टर्म्स यहाँ समझ नहीं आ रहे।
लाओ इधर लाओ।
वाओ, यहाँ पूरी 3 पेज की लिस्ट है।
बुलडॉग्स, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम क्लास में क्यों नहीं हो?
एशले को यहाँ प्रॉब्लम है, उसके होंठ कुछ भी फील नहीं कर रहे।
प्रॉबेबली पहली बार लिप फिलर्स है, ऐसा होता है।
हे, मुझे अब क्नोपा को देखने में डर लग रहा है।
हाँ, जब लड़कियां होंठों में फिलर लगवाती हैं तो उन्हें। स्टेला,
बास्केटबॉलर्स तुम्हारी ही जरूरत थी। Sign this.
क्या स्टेला ने भी होंठ बनवाए हैं?
ऐसा नहीं लगता कि कुछ बदला है। हाँ, शायद उसने बनवाए हैं, उसके होंठ बदल गए।
लगता है ये केवल लिपस्टिक हैं।
बास्केटबॉलर्स खड़े क्यों हो वहाँ? Sign this. Hi basketballers.
Ashley.
तुम्हें ये फनी लग रहा है?
देखो एशली, तुम्हारे होंठ किसी को अच्छे नहीं लगे, तुम्हें सूट नहीं करते।
नहीं मारियो, मुझ पे सूट कर रहा है।
नहीं एशली, वो तुम्हें सूट नहीं कर रहे। देखो सब तुम्हारा मजाक उड़ा रहे हैं।
बिग भी तुम्हारा मजाक उड़ा रहा है। स्टेला, क्या तुम ठीक हो?
क्या तुम्हारे होंठ ठीक हैं?
पहली बार तुमने बड़े लिप्स देखे हैं क्या?
नहीं, हमने देखा है, लेकिन तुम्हारे कुछ ज्यादा ही बड़े हैं।
Yes, very big.
क्या तुम बनी की कॉपी कर रही हो?
मैं किसी की नकल नहीं कर रही, मुझे चाहिए था तो मैंने किया। अब साइन करो और फोटो।
ओ,
मुझे पेन दो, प्रैक्टिस के बाद मेरे पास पेन नहीं होता।
बास्केटबॉलर्स तुम रख सकते हो, पेन दे दो, मैगजीन दे दो, और भी कुछ चाहिए क्या तुम्हें?
<laughs> हमारे लिए तुम साइन कर दो।
हमारी जगह तुम साइन कर दो।
<laughs>
क्रेजी, अपने बनी पे जाके हंसना तुम।
स्टेला, तुम सुंदर लग रही हो।
Thank you Mario.
भाई, उसने तुम्हें रिजेक्ट कर दिया। नहीं, बास्केटबॉलर्स ने उसका मूड खराब कर दिया। क्या हुआ?
क्या हुआ? लिखा है मैं लिप सेंसिटिविटी खो सकती हूँ,
मैंने बोला नहीं था तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए।
लेकिन मैं सुंदर होना चाहती हूँ।
एशली, तुम बेवकूफ हो, सब कोई तुम्हारा मजाक उड़ा रही हैं, बास्केटबॉलर्स भी। बिग भी, वो कैफे में तुम्हारा मजाक उड़ा रहा था।
वो मुझ पे नहीं बनी पे हंस रहे थे। बनी के लिप्स बत्तख जैसे, मैं तो सुंदर हूँ। वेल यहाँ मत बैठो वरना तुम्हें प्रिंसिपल के रूम में भेज दूंगी।
चलो चलते हैं, स्टेला का मूड खराब है।
So girls, we didn't have any trash talk today, so आज हम अपने यूनिफॉर्म्स धोने के लिए ले जाएंगे।
Diana, मेरा यूनिफॉर्म साफ है, मुझे इसे ले जाने की जरूरत नहीं।
नास्तिया, हम सब अपने यूनिफॉर्म्स धोने के लिए ले जा रहे हैं।
सुनो, बॉयज आज हमसे मिलने नहीं आए, शायद वो अकेडमी में भी नहीं होंगे।
नहीं, वो जरूर अकेडमी में हैं। अगर वो नहीं होते तो स्माइल भी नहीं होता। हो सकता है वो हमेशा की तरह लेट इवनिंग बास्केटबॉल खेल रहे हों अभी।
हेलो गर्ल्स, तुम्हें हमारे होंठ कैसे लगे? नाचा क्या तुमने मुझमें कुछ नोटिस किया?
हाँ हाँ हाँ, it's so funny guys, there is nothing unusual about it.
हाँ, it's so funny. उन्होंने बस लिप फिलर्स लगाए और तुम्हें ज़कात ऐसे मुंह नहीं बनाना चाहिए।
मैं मुंह नहीं बना रहा हूँ।
कम ऑन गाइस, शांत हो जाओ। ये लड़कियों पर अच्छा लगता है और सच कहो तो मैंने कभी इस पर ध्यान ही नहीं दिया।
स्टेला के होंठ वाकई भरे हुए हैं।
स्टेला का इतने बड़े। <laughs>
यह है एशले।
ऑनेस्टली मैं तो शॉक्ड हूँ कि almost everyone in the academy got lip fillers.
जिकी को छोड़ के ऐसा लग रहा है जिकी ने ट्रेंड फॉलो नहीं किया है। मैं सोच रही हूँ कि सब हमें कितने करीब से देख रहे हैं, वो हमारा एक सिंगल स्टेप भी मिस नहीं करते।
किरिल, क्या तुम्हें मेरे लिप्स पसंद आए?
वेल, वो ठीक है, बढ़िया।
सिर्फ ओके। Anyway, you know what Kirill, तुम मुझे डिसअपॉइंट कर रहे हो।
तुम निराश मत हो, मैंने अपने होंठ बनवा लिए तो क्या हुआ, पूरे एकेडमी को लिप फिलर मिल गए।
हाँ, किटन्स ने भी और बास्केटबॉल लड़कियों ने भी। हाँ, कम से कम बास्केटबॉल कोर्ट खाली था, उन्होंने प्रैक्टिस कैंसिल कर दी थी।
नाचा, तुम्हारे होंठ बहुत बड़े हैं।
ज़कात, ये कल नॉर्मल हो जाएगा, ये बस सूजन है।
मेरे बॉक्सिंग के टाइम ऐसा होता था।
गर्ल्स अपने होंठों को बड़ा करने का एक नया नुस्खा, ग्लव्स पहने और अपने होंठों पे रगड़ें।
बॉयज।
ठीक है, कोई मजाक नहीं।
तो अब तुम चुप रहोगे? एनीवेज, हम अपने यूनिफॉर्म्स लेकर अपने घर जा रहे हैं। तुम्हारे क्या प्लान्स हैं?
हम आज एक डरावनी फिल्म देखेंगे। उस फिल्म का नाम हम नहीं बताएंगे।
Let's go.
Well, lips वाली लड़कियों ने तो हद कर दी है।
कोई बात नहीं।
नहीं, उन्होंने हद कर दी है।
ठीक है लड़कियों, अब बंद करो।
ओह my God, ये सब पागल हैं।
यही कारण है कि मुझे ये पसंद है।
बिग, तुम्हें ये क्यों पसंद है?
क्योंकि जलन मत करो, तुमने तो खुद ही मुझसे कहा था that you want to get your lips done.
मैंने कहा था पर इरादा बदल लिया।
मैंने उसे कोई पैसा नहीं दिया।
मैंने मांगा नहीं।
उसे जलन हो रही है, सिर्फ एक्सक्यूज बना रही है।
स्टेला, तुमसे बात करने के लिए कुछ है भी नहीं। चलो कुछ खाते हैं और बात करते हैं।
बास्केटबॉल खिलाड़ी और किटन्स, आशा करता हूँ कि ये सब पहली और आखिरी बार है।
मिस्टर माइक, हम एडल्ट्स हैं और हम अकेले नहीं हैं जिन्होंने ये किया है।
हाँ, Bunny also got their lips done. और वो तो ऐसा हमेशा ही करती हैं।
हेलो,
यहाँ क्या चल रहा है?
मिस्टर माइक हमें सजा दे रहे हैं। हमेशा की तरह kittens in the centre.
इन्हें देखिए, नास्त्या, कनोपा, Diana, सभी के लिप्स फूले हुए हैं।
मैं समझ गया।
Luscious lips. Well, girls, honestly, I'm shocked. Everyone has their lips done. Okay, let's go.
Diana, मुझे तुमसे बात करनी है।
हाँ, मिस्टर माइक।
Diana, मैं तुमसे होंठों के बारे में बात करना चाहता हूँ। बात बहुत आगे बढ़ चुकी है।
ओह, मिस्टर माइक, ये मेरी गलती नहीं है that everyone in the academy decided to get lip fillers. It's their decision.
Diana, मैं समझता हूँ, लेकिन तुम उनके लिए एक आदर्श हो।
मैं एक role model? They are just following along.
मेरा मतलब ये नहीं था, मैं किसी तरह इसको खत्म करना चाहता हूँ।
Diana, अवॉइड मत करो, तुम जानती हो you got your lips done और अब हर कोई तुम्हें फॉलो करना चाहता है। हम अलग क्यों नहीं?
देखो, तुमने होंठ बनवाए और अब सब कोई तुम्हें फॉलो कर रहे हैं।
मिस्टर माइक, ये हमारी गलती नहीं है। हर किसी के पास कंधों के ऊपर उनका सर है। हर किसी ने खुद के लिए डिसाइड किया उन्हें क्या करना है।
You see mister Mike, मैं या बनी गर्ल्स में से किसी को भी इसके लिए ब्लेम नहीं किया जा सकता। Basketballers, why are you frozen? Let's go.
चलो चलो चलते हैं। किटन्स।
हाँ, they kicked you out.
निकाल दिया।
क्या?
ज़कात, तुम्हारे भी बड़े लिप्स हैं।
स्टेला, क्या तुम्हें पता है कि प्रिंसिपल ने क्या कहा?
आपने प्रिंसिपल से कंप्लेन किया?
हाँ, और उसने भी अपने होंठ बनवाए।
देखिए मिस्टर माइक, ये तो एक ट्रेंड है।
हाँ स्टेला, ये ट्रेंड है और हर लड़की इस ट्रेंड में है।
ऑलराइट बास्केटबॉलर्स, अब हम तुम्हारे साथ बैठकर एक मूवी देखेंगे, so there won't be a single word about our lips.
हम चुप रहेंगे।
अगर कोई एक भी हंसा तो मूवी बंद हो जाएगी और बास्केटबॉल प्लेयर सोने जाएंगे।
अग्रीड।
हमें तुम्हारे होंठ पसंद हैं।
सच में गर्ल्स, तुमने मजा लिया, वो काफी।
ऑलराइट गाइस, बहुत मजे हो गए, that's enough. Guys, I am in shock. All the girls in the academy got lip fillers. क्या आप शॉक नहीं है? कमेंट में लिखकर बताइए। लगता है जैसे सारी गर्ल्स ने बनी गर्ल्स की नकल करने की सोची। आपको क्या लगता है? वीडियो कीजिए लाइक, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए बेल आइकन और वेट कीजिए हमारी कूल सीरीज का। जब तक के मिलते हैं दोबारा।
Bye bye.
Let's go basketballers.